तो दोस्तों जैसे कि आप जान रहे हैं कि इस सीरीज में हम आपको चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहे हैं और ये सभी टॉपिक में यानी ये सब आपको चैप्टर में थोड़ा मोड़ा भी आपको दिक्कत होगा ना तो अभी इस वीडियो के देखने के बाद ये आपका थोड़ा मोड़ा भी दिक्कत आपको खत्म हो जाएगा, यानी एक परसेंट का भी आपको दिक्कत नहीं रहेगा और साथ में अनुमान भी आपका लग जाएगा कि इस टॉपिक से यानी प्रायिकता है, जैसे कि एक वीडियो में तीन तीन को आपको टॉपिक यानी तीन तीन को आपको चैप्टर खत्म कर रहे हैं और आपको अनुमान भी लग जाएगा कि इस सब चैप्टर से किस तरह का क्वेश्चन पूछता है और इस तरह का क्वेश्चन पूछता है तो किस तरीका से आप बनाइएगा, ये तरीका भी आपको हम सिखा रहे हैं, ठीक है। तो ये सीरीज आपको देखना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत तगड़ा वाला क्वेश्चन इस सीरीज में हम आपको करा रहे हैं। इसी टाइप का क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछता है और बहुत बार पूछा है, ठीक है। तो देखिए इसमें भी आपको तीन गो चैप्टर आपको खत्म करेंगे जो बहुत ही बेहतरीन तरीका से करेंगे। देखिए पहिलका यहाँ पे है, देखिए प्रायिकता से यानी प्रोबेबिलिटी से यानी जितना आपको क्वेश्चन बताएंगे ना समझिए कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सभी क्वेश्चन को आपको कॉपी में अभी लिखना है और ये सभी क्वेश्चन को बार बार आपको प्रैक्टिस करना है। जैसे आपको बता रहे हैं ना उसी तरीका से इस अगर ऐसे सवाल मिल जाएगा तो बनाना है, बहुत ही आसान तरीका से आप बहुत जल्द आप बना लीजिएगा। तो चलिए पहल का क्वेश्चन देखिए, कहता है कि किसी घटना की प्रायिकता तीन बटा सात हो तो इसका प्रतिकूल संयोगानुपात कितना है। चार गो ऑप्शन दिया है, देखिए प्रतिकूल और अनुकूल दो गो इसमें से हमेशा आपके एग्जाम में ये जो प्रायिकता है ना यानी प्रोबेबिलिटी है ना, यानी दो गो हमेशा सवाल पूछता है, या तो प्रतिकूल पूछेगा और नहीं तो अनुकूल पूछेगा। तो देखिए यह पूछा है प्रतिकूल, तो इसका सूत्र क्या होता है आप लिखिए। देखिए जिस तरह हम आपको बना रहे हैं ना उसी तरह आपको बनाना है, ये सूत्र भी आपको लिखना है क्योंकि डायरेक्ट आपके एग्जाम में ये सूत्र भी पूछ देता है, ठीक है। और चार गो ऑप्शन दे देगा। देखिए पी डैश डैश भागा पी बराबर इसका सूत्र होता है, देखिए वन माइनस पी कितना ई अब भागा पी होता है, यही इसका प्रतिकूल का होता है, ठीक है, भागा पी होता है, ठीक है, ये प्रतिकूल का होता है। अगर अनुकूल का पूछेगा ना तो ये ऊपर हो जाएगा, ये डैश वाला नीचे आ जाएगा, ये ऊपर देखिए ये पी ऊपर चल जाएगा, यानी अगर अनुकूल पूछेगा तब ये वन माइनस पी ये नीचे आ जाएगा, ठीक है, अनुकूल के लिए है, ठीक है, ये प्रतिकूल के लिए है, ठीक है। तो कुछ नहीं करना है, ये जो मान दिया है ना ये प्रतिकूल पूछा है, प्रतिकूल संयोगानुपात पूछा है, तो इस पे मानवा रख देना है। रख देने के बाद हल कीजिएगा तो ये चारों में से कोई ना कोई एक आंसर आ जाएगा। देखिए यहाँ पे हल करते हैं वन माइनस, देखिए ये तीन बटा सात ये पी का मान है, तो तीन बटा सात ये पी का मान है, तो जैसे दिया उसी तरह लिख लीजिए। अब भागा देखिए पी है तो तीन बटा सात इधर भी आपको नीचे ऐसे ही लिख लेना है। लिखने के बाद देखिए इसमें आप एलसीएम ले लीजिएगा, कुछ नीचे नहीं है तो एक है ना, तो सात में आई एक का एलसीएम लीजिएगा तो सात ही होगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हम एलसीएम ले लेते हैं, देखिए सात में एक से एलसीएम लीजिएगा तो सात होगा और सात में यहाँ कुछ नहीं तो एक से ऊपर गुना हो जाएगा, तो सात में देखिए इसमें भाग दीजिएगा तो सात होगा और सात में एक से गुना कीजिएगा तो सात होगा, बिल्कुल सात होगा। और देखिए ये सात से सात कट जाएगा तो बचा कितना ऊपर, तीन बचा, नीचे कितना बचेगा, तीन बटा सेवन बचेगा, यानी तीन बटा सात बचेगा। देखिए सात में से तीन घटाइएगा तो चार होगा और नीचे कितना है, नीचे सात है तो सात हो जाएगा। यहाँ पर भी देखिए ये तीन बटा सेवन है तो सेवन हो जाएगा। ये जब ऊपर पलटेगा किस तरह पलटेगा, जैसे कि चार बटा सेवन है तो उसी तरह रहेगा। ये गुना का चिन्ह है तो गुना का देखिए ये जब ऊपर जाएगा ना, ये देखिए यहाँ पे भाग में है, ये ऊपर जाएगा तो यहाँ पे गुना में हो जाएगा, ये नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो ये सात से सात कट जाएगा तो बचा कितना, चार भागा तीन, यही इसका आंसर होगा। देखिए ये अनुपात में इसका आंसर दिया क्योंकि संयोगा अनुपात पूछा है ना, तो देखिए बाटा कहिए या अनुपात कहिए बात एक ही होता है, तो इसको चार अनुपात तीन आप आराम से लिख सकते हैं जो ऑप्शन नंबर ए में दिया है, ठीक है। बिल्कुल आपको बुझा गया होगा। चलिए पहल का क्वेश्चन इस टाइप का जब भी आपसे पूछेगा ना तो इसी तरीका से, यानी देखिए प्रतिकूल पूछेगा और नहीं तो अनुकूल पूछेगा, यही दो में से पूछेगा। अगर इसी में से पूछेगा तो ये प्रतिकूल के लिए है या ये अनुकूल के लिए। इसमें आपको कंफ्यूजन नहीं रहना है कि प्रतिकूल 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 के लिए ये, अनुकूल अनुकूल के लिए ये, ठीक है, बुझा गया। चलिए एक नंबर आपको क्वेश्चन बुझा गया। चलिए दूसरा के क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए दूसरा नंबर यहाँ पे क्वेश्चन दिया है कि पी, क्या दिया है कि पी ये परीक्षा है। देखिए पी प्लस पी डैश का मान कितना होता है, तो एक होता है, कितना होता है तो एक होता है। बुझा गया, ये भी सवाल बहुत आसान है, ठीक है, अब बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये हल्का मत समझिए भाई, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये नहीं कि ये हल्का है तो बहुत आसान है, यही सब तो सवाल को आप प्रेस्टिक नहीं किए रहते हैं तो जाके माइनस वन टिक करके चलाइएगा। ये सीरीज में जितना आपको करा रहे हैं ना, अगर उतना करके जाते हैं तो पचास गो objective question आपको बनाना बहुत ही कम समय में पचास गो objective question को आप बना लीजिएगा, क्योंकि इसमें जितना भी क्वेश्चन बता रहे हैं ना वो बहुत तगड़ा वाला क्वेश्चन बता रहे हैं। एक तरह का आप कह सकते हैं कि चैप्टर वाइज वायरल क्वेश्चन हम आपको बता रहे हैं, ठीक है। तो चलिए तीसरा नंबर क्वेश्चन देखिए, तीसरा नंबर क्वेश्चन है यहाँ पे कहता है कि एक जोड़ा, देखिए इसे हम थोड़ा सोच करते हैं। देखिए कहता है कि एक जोड़ा पैसे को फेंका जाता है तो दोनों पर सम क्या अभाज्य संख्या पाने की प्रायिकता कितना होगा। ऑप्शन दिया है, देखिए एक जोड़ा पासा को फेंका जाता है तो देखिए यहाँ पे हम एन एस का मान कितना हो जाएगा, जैसे कि एन एस का मान अगर एक जोड़ा पासा को हम फेंकते हैं तो देखिए एन ए का मान जैसे हम फेंकते हैं, जैसे कि एक यानी एक पासा में छह गो अंक होता है ना, जैसे कि एक एक भी आएगा, दो दो भी आएगा, यानी एक जोड़ा कह रहा है, ठीक है। तो एक जोड़ा हम एक बार हम पासे को फेंकेंगे एक एक भी आएगा, आएगा कि नहीं, बिल्कुल आएगा, एक दो भी आएगा, ठीक है, तीन चार भी आएगा, ऐसे कह के चार पाँच भी आएगा, ऐसे कह के चार यहाँ पे चार पाँच भी आएगा, ठीक है, पाँच छः भी आएगा, इस तरह आएगा, ठीक है।
एक बार कभी आ गया, कभी दो आ गया, कभी तीन आ गया, यानी एक जोड़ा कह रहा है, ठीक है। तो इस तरह हम एक जोड़ा फेंकेंगे, यानी एक बार है, यानी एक पैसे को हम फेंकेंगे तो छह परीक्षा आ सकता है, यानी एक कभी एक आ सकता है, कभी दो आ सकता है, कभी तीन आ सकता है, कभी चार, इस तरह आ सकता है ना। तो छः तक यानी छः गो अंक रहता है तो छः तक आ सकता है। फिर एक और हम फेंकेंगे यानी छः गो और अंकों को फेंकेंगे तो फिर छः गो आ जाएगा। तो ये इसमें से देखिए दोनों को गुना कर दीजिएगा तो छः चौका छत्तीस हो जाएगा, जो एनी का मान हो जाएगा कितना, एक एक दो करके ऐसे जाएंगे, और एक बार फेंकेंगे तो छः तक है तो छः गो हुआ, फिर दूसरा का बार फेंकेंगे तो छः गो है तो दो गो हुआ, तो दोनों में गुना करेंगे तो छत्तीस आ जाएगा। और देखिए एनी का मान कितना होगा, एनी का मान कितना होगा, देखिए जैसे कि हम एक बार जैसे कि यहाँ पे दिया है कि सम अभाज्य संख्या, यानी दोनों पर सम अभाज्य संख्या, तो देखिए कभी कभी एक बार हम पैसों को फेंके तो कभी कभी एक भी आया आया होगा, बिल्कुल इसमें एक एक आया होगा, दो दो भी आया होगा, बिल्कुल आया होगा, तीन तीन भी आया होगा, आया होगा कि नहीं, यानी देखिए दो बार यानी दो गो, यानी देखिए एक यानी एक पैसे को फेंके यानी छह बार फेंकना तो कभी एक एक भी आएगा, दो दो भी आएगा, तीन तीन भी आएगा, यानी देखिए इसमें छत्तीस गो जब परीक्षा का मान यहाँ पर लिखेंगे ना तो एक एक भी आएगा, उसमें से दो दो भी आया होगा, तीन तीन भी आया होगा, चार चार भी आया होगा, आया होगा कि नहीं, पाँच पाँच भी आया होगा, बिल्कुल आया होगा, छः छः भी आया होगा, आया होगा कि नहीं, बिल्कुल आया होगा। तो देखिए ये क्या बोला है अभाज्य संख्या, तो सम अभाज्य संख्या काथी से स्टार्ट होता है, दो से स्टार्ट होता है। तो देखिए यहाँ पे दो दो जो है ना यही सम अभाज्य संख्या होगा, जो एनी का मान यहाँ पे दो दो हो जाएगा, जो एक के बार नहीं आया है, एक बार कभी फेंकेंगे तो कभी हेड आएगा यानी कभी दो आएगा, फिर दूसरा का बार पासे पर फेंके तो फिर दो आ गया, ठीक है। तो एक के बार में नहीं आया है तो इसका मान एक हो जाएगा, इसका मान कितना होगा, एक हो जाएगा। जो पी बराबर जानते हैं और बहुत अच्छे तरीके से पी बराबर कितना होता है, एन ई बटा कितना होता है, एन ई बटा एन एस होता है, यही ना होता है, बिल्कुल यही होता है। जो एन ई का मान कितना दिया है, एक दिया है, एक दिया है ना, एन एस का मान यहाँ पे कितना है, एन ए का मान, एन एस का मान छत्तीस है, यही इसका आंसर हो जाएगा, एक बटा छत्तीस यही इसका आंसर हो जाएगा, जो ऑप्शन नंबर ए में है, ठीक है। बुझा गया। इस तरह का क्वेश्चन मिलेगा तो इसी तरह आप बनाइएगा, सीधा आपको अनुमान लगा लेना कि एन ई का मान छत्तीस हो जाएगा, और यहाँ पे जो भी कहेगा उसका मान देख लेना है, इसका पी बटा पी, पी बराबर एन ई बटा एन एस होता है, उस पर बैठा लीजिएगा, वही इसका आंसर हो जाएगा। बुझा गया। चलिए तीसरे नंबर तो हो गया, अब चौथे नंबर सवाल की ओर चलते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है ये कि एक ताशे को यानी एक ताश के बावन पत्तों में से, ताश में कितना पत्ता होता है तो बावन को पता होता है, यदि एक पत्ते को खींचा जाए तो इसका परिकता होने की यानी इसका एक का होने की परिकता ज्ञात करें एक का। तो देखिए जब ये बावन को पता है तो उसमें आप जानते हैं कि चार गो रंग होता है, कितना कितना रंग होता है, चार गो होता है। तो सीधा आप डायरेक्ट बनाइएगा, ये जितना यहाँ पे देगा उसको यानी इका इका दिया है तो एका कौ होता है, हर पान चार चार गो होता है, जो आप बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं।
तो जो यहाँ पर देगा उसको ऊपर रख लीजिएगा, यहाँ पे जो भी रहेगा पाता की संख्या उसको नीचे ऐसे लिख लीजिएगा। लिखने के बाद इसको काटिएगा तो देखिए तेरह चौका बावन होता होता है तो चार का चार, जैसे कि चार से भी काटिएगा तो चार का चार, चार का चार, यहाँ पे देखिए एक गए तो चढ़ती है बारह, यानी एक बाटा तेरह यही इसका आंसर हो जाएगा जो ऑप्शन नंबर बी में दिया, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही आंसर है। इस तरह का पूछेगा तो इसी तरीका से आप बनाइएगा। चलिए चार को क्वेश्चन हो गया, पांचवा नंबर क्वेश्चन देखिए, दो पैसे में द्विक आने की परीक्षा बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हंड्रेड परसेंट आपको इसका आंसर याद कर लेना है क्योंकि आपके डायरेक्ट आपके एग्जाम में ये सवाल इस साल छपने वाला है, ठीक है। कहता है कि दो पैसे में द्विक आने की परीक्षा कितनी होगी, तो देखिए एनी का अगर हम मान निकालेंगे यहाँ पे, जैसे कि यहाँ पे ऊपर हम निकाले थे ना, यानी ऊपर जब हम निकाले थे तो एनी का मान यानी एन एस का मान किस तरह निकाले थे, जैसे कि एक एक दो गो पासा कह रहा है उसमें भी दो गो कह रहा था, तो इसमें भी हम लिखेंगे तो एक एक भी आएगा, दो दो भी आएगा, इस तरह चार चार भी आएगा, इस तरह आएगा, और एक दो भी आएगा, तीन चार भी आएगा, तीन चार भी आएगा, इस तरह का के दो गो पासा एक पासे को हम फेंकेंगे तो छह बार आएगा, फिर एक और पासे को फेंकेंगे तो छह गो आएगा, दोनों को जब हम गुना करेंगे इसका मान कितना हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा। और देखिए एनी का मान जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ पे हम जैसे कि मानिए कि यहाँ पे जैसे कि एक एक भी आएगा, जिस तरह हम निकाले थे ना, दो दो भी आएगा, आएगा कि नहीं, बिल्कुल आएगा, तो ये कितना हो जाएगा, ये छह गो हो जाएगा, कितना आ जाएगा, यानी एक एक भी आएगा, दो दो भी आएगा, तीन तीन भी आएगा, चार चार भी आएगा, यहाँ पे द्विक पूछा है तो ये छह हो जाएगा। जो यहाँ पे एनी के मान देखिए पी बराबर कितना आप सूत्र लिखे थे, पी बराबर एन ई बटा एन एस लिखे थे, एन ई बटा एन एस लिखे थे, यही ना लिखे थे, एन ई बटा एन एस, दो एन ई का मान कितना है छह है तो ऊपर छह हो जाएगा। और देखिए यहाँ पे एन एस का मान कितना है छत्तीस है, तो इसको काटिएगा तो वन बटा छह हो जाएगा, यानी छह चौका छत्तीस, यानी वन बटा सिक्स, यही इसका आंसर हो जाएगा। ये आंसर आपको याद कर लेना है किसी भी हाल में कि इसका आंसर अगर द्विक पूछेगा तो इसका आंसर वन भागा सिक्स होगा, ठीक है। तो चलिए पांच को क्वेश्चन हो गया, छठा नंबर क्वेश्चन देखिए, इसमें देखिए ये जो प्रोबेबिलिटी के से बताए ना, छह को जो क्वेश्चन बताए हैं ना, बहुत बहुत ये इंपॉर्टेंट है। यही सब क्वेश्चन को आपको बार बार प्रैक्टिस करना है और इसके सवाल में यही सब सवाल पूछता है और ये पूछेगा तो सूत्र और पूछेगा, ठीक है, और इससे ज्यादा नहीं पूछता है, ठीक है। तो चलिए ये चैप्टर आपको पूरा फिनिश हुआ। अब चलते हैं अवकलन की ओर। कितना अवकलन की ओर देखिए बहुत ही बेहतरीन तरीका से यही सभी को सवालों को कराते हैं। देखिए ये सवाल हमेशा पूछता है, बहुत सारे स्टूडेंट गलती करते हैं कि रैखिक अवकलन समीकरण में इतना मान दे देगा क्यों है तो समाकलन गुणांक कितना होगा, चार गो ऑप्शन दिया रहेगा, कैसे बनाइएगा। देखिए यहाँ पे आप देखिएगा, क्या देखिएगा, यहाँ पे अगर y दिया है तो x रहेगा और इसके साथ में भी p रहेगा, ठीक है, ये उस जैसे रहेगा उसी तरह रहेगा और यहाँ पे उल्टा रहेगा। अगर x रहता तो यहाँ पे y होता है, y दिया है तो x होगा, यही इसका आंसर होगा। तो देखिए यहाँ पे देखिए p तो है, ठीक है, यहाँ पर y है तो ये तो होगा ना, जो यहाँ पे बोले हैं कि इसका उल्टा होगा, ये तो होबे नहीं करेगा। यहाँ पे q है, यहाँ पे p इसके साथ होना चाहिए, ये नहीं होगा। यहाँ पर देखिए q है, यहाँ पे y है, ये भी होगा नहीं। देखिए यहाँ पर p है, यहाँ पे x है, इसके साथ है ना, जो ऑप्शन नंबर डी में है। बुझा गया। इस तरह जब भी आपको क्वेश्चन मिलेगा इस तरह आप छाटिएगा। यहाँ पे देखिए यहाँ कुछ भी मान बदल सकता है, इसके साथ ये हमेशा रहेगा। अगर यहाँ पर जो रहेगा ना, अगर y रहेगा, यहाँ एक्स वाई दो जगह पूछता है, इससे ज़्यादा नहीं पूछता है। अगर x रहेगा तो y कीजिएगा, साथ में रहेगा, अगर y पूछेगा तो x कीजिएगा, ठीक है। अब बुझा गया। चलिए दूसरा के सवाल की ओर चलते हैं। देखिए दूसरा का नंबर ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये क्या है कि देखिए समीकरण दे देगा, घात पूछेगा नहीं तो कोटि पूछेगा, घात देगा तो नहीं तो कोटि देगा। तो देखिए ये घात पूछा है ना तो सबसे अधिक बार ये नहीं कि घात ऊपर वाला है तो तीन ऐसे ऑप्शन टिक कर दे, ये बिल्कुल गलती है। यानी देखिएगा सबसे अधिक बार जो अवकलन किया गया होगा ना उसके बगल में देखिएगा y है ना, इस पे कुछ नहीं है तो एक है तो एक इसका घात हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे यहाँ पे देखिए कोटि पूछता तो दो होता, बुझा गया। इस तरह जब भी आपको सवाल पूछेगा तो इसी तरह आप बनाइएगा। चलिए यानी दो को क्वेश्चन हो गया, तीसरे के क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए तीसरा नंबर क्वेश्चन है कि वृत्त की त्रिज्या की वृद्धि इतना सेंटीमीटर हो तो इसकी त्रिज्या के परिधि में वृद्धि होगी। तो देखिए कुछ नहीं करना है, यानी परिधि यानी वृत्त की परिधि कितना होता है, टू फाइव are होता है, यही ना होता है, बिल्कुल यही होता है। जो आर का मान ये है, आर का मान है, इसमें आर का मान रख लीजिएगा, गुना कीजिएगा तो इसी में से कोई ना कोई आंसर आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पे जीरो दशमलव चार है और यहाँ पे दो है, तो दो से गुना कीजिएगा तो चार दूना आठ, ये जीरो हो जाएगा, ये साथ में पाई है तो पाई हो जाएगा, ये सेंटीमीटर दिया है तो सेंटीमीटर पर सेकेंड हो जाएगा। जो ऑप्शन नंबर कहाँ पे है, सेंटीमीटर पर सेकेंड हो जाएगा, जो ऑप्शन नंबर बी में दिया है, बुझा गया। चलिए ये देखिए चौथा नंबर क्वेश्चन, देखिए इस तरह के क्वेश्चन में बहुत सारे स्टूडेंट गलती करते हैं, ये भी आपके एग्जाम में डायरेक्ट छपने वाला है, सौ परसेंट ये इसका गारंटी है कि ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में डायरेक्ट पूछ दे। देखिए कुछ नहीं करना है, देखिए यहाँ पे इसको उल्टा पलटेंगे तो देखिए यहाँ पे अगर कॉस आ जाएगा कि नहीं, क्योंकि देखिए सेक का उल्टा कितना होता है, सेक का उल्टा कॉस होता है, ठीक है। तो इसको हम पलटेंगे तो इसका भी मान पलट जाएगा, कैसे, तो देखिए यहाँ पे जैसे कि सेक है तो ऐसे कॉस इनवर्स करेंगे तो इसका मान ऊपर चल जाएगा एक्स वन भागा रूट एक्स प्लस वन, ऐसे नहीं हो जाएगा। ये देखिए ये जिस तरह है उसी तरह हो जाएगा, तो इसका मान इसका मान सेम हो गया। जो आपको सूत्र वाले में क्या बताए थे कि अगर साइन इनवर्स एक्स और प्लस कॉस इनवर्स एक्स बराबर रहेगा तो उसका मान पाई बटा टू होता है, यही ना होता है। तो ये सूत्र पर आ गया, कैसे इसको आपको नहीं बुझा रहा होगा कि यहाँ पे कैसे पलटे हैं। देखिए जैसे कि सेक थीटा हो गया, कॉस थीटा बराबर एक होता है, यही ना होता है। तो अगर हम यहाँ पे कॉस को धो लेते हैं, जैसे कि यहाँ पे कॉस को यहाँ पे सेक को यहाँ पे धो लिए तो यहाँ पे आएगा तो यहाँ पे वन भागा कॉस नहीं हो जाएगा, इसका उल्टा नहीं हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। जो यहाँ इसका उल्टा है कि नहीं, अगर इसको हम ऊपर फिर ले जाएंगे तो ये इन्वर्स में भी चल जाएगा, इसका मान भी पलट जाएगा, यानी इसका मान जब पलटेगा तो इस तरह हो जाएगा, ये सूत्र पर आ जाएगा, बिल्कुल आ जाएगा। जो डी वाई बटा डी एक्स का मान पूछा है, तो यहाँ पे देखिए पाई बटा टू इंटू डी एक्स का मान कितना होगा, तो देखिए ये, ये, ये कांस्टेंट है तो इसका आंसर कितना होता है, ये देखिए ये पाई जब बाहर आ जाएगा तो इसका अंदर कुछ नहीं बचेगा, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, जो ऑप्शन नंबर डी में दिया है। बुझा गया। इस तरह जब भी पूछेगा ना तो देखिएगा एगो मानवा को चेंज कीजिएगा तो ये सूत्रों पर किसी ना किसी सूत्र पर आ जाएगा। चलिए ये भी आपको बुझा गया होगा। पांचवा नंबर क्वेश्चन देखिए कि यदि y बराबर इतना दिया है तो dy बटा डी का मान कितना होगा। देखिए ये प्लस है, ये अनंत तक जाएगा, तो इसका हम सुपर फास्ट ट्रिक बताते हैं। देखिए यहाँ पे हमेशा नीचे जो भी मान देगा इस तरह y का मान दे देगा, dy बटा डी एक्स निकालने के लिए पूछेगा। नीचे हमेशा टू वाई माइनस वन होगा, यहाँ पे कुछ भी मान हो, एक्स हो, वाई हो, जेड हो, साइन हो, कॉस हो, टेन हो, कुछ भी हो, उसे कोई दिक्कत नहीं है। हमेशा नीचे टू वाई माइनस वन होगा और इसका अवकलन कीजिएगा तो कॉस का अवकलन कितना होता है, माइनस साइन एक्स होता है, यही इसका आंसर हो जाएगा। बुझा गया। इस तरह जब भी सवाल पूछेगा तो नीचे हमेशा टू वाई माइनस वन होगा और इसका अवकलन कर दीजिएगा, वही इसका आंसर हो जाएगा। चलिए पाँच नंबर भी क्वेश्चन बुझा गया। इस टाइप का क्वेश्चन पूछेगा तो इसी ट्रिक से आप बनाइएगा। देखिए ये छठा नंबर क्वेश्चन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि यदि डी साइन इनवर्स एक्स या डायरेक्ट सूत्र पूछेगा, इसका सूत्र कितना होता है बताइए। इसको वीडियो को कमेंट में बताना है कि ऑप्शन ए है कि बी, आपको छह लिखना है और इसके साथ में बताना है कि ए होगा कि बी होगा कि सी होगा कि डी होगा, क्योंकि जो आपको सूत्र वाले बताए थे ना उसमें ट्रिक भी सभी याद करने के सूत्र को बताए थे। देखते हैं कि कितना आपको सूत्र याद है कि नहीं, यानी छह का आंसर आपको बताना है इसमें से, ठीक है। सबका कमेंट हम देखेंगे कि किसका आंसर सही है, ठीक है। तो चलिए इसमें अवकलन के लिए यानी छह या सात को जो क्वेश्चन बताए ना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसके अलावा जितना भी सूत्र है ना, अगर सूत्र याद रहेगा ना तो अवकलन समाकलन के कैसा भी सवाल देगा तो आराम से आप बना लीजिएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा। इतना जो लिखित सवाल है ना, इतना ही क्वेश्चन यानी इतना ही objective question आपके एग्जाम में बहुत बार पूछा है और पूछेगा, ठीक है। और इस पर से सूत्र है, ठीक है, यानी सूत्रों को आपको बहुत अच्छे तरीके से याद कर जाना है और इसके बाद ये सभी क्वेश्चनों को बार बार प्रैक्टिस करना है। चलिए अब तीसरा का यानी दो गो चैप्टर खलास हुआ यानी खत्म हुआ। अब चलिए थ्री डी यानी त्रिविमीय निर्देशांक ज्यामिति की ओर चलते हैं। देखिए ये सवाल है कि जेड अक्ष की दिक् कोजा कितनी होगी। तो देखिए ये हमेशा क्वेश्चन पूछता है, एक्स का पूछेगा नहीं तो वाई का पूछेगा नहीं तो जेड का पूछेगा, हमेशा पूछेगा तो जिसका पूछेगा उसको मानिएगा एक, और उसके अगल बगल में जॉन देखिए ये पहले आ गया, एक्स पहले आएगा, ये दो नंबर आएगा, ये तीन नंबर आएगा, और जॉन पहले जिस जिस स्थान पर आएगा उसको मान लीजिएगा एक, और उसका अगल बगल में जीरो बैठा लीजिएगा। तो ये तीन नंबर पर आता है, तो यहाँ पे तीन नंबर क्या बोले हैं कि जॉन जिसका भी मान पूछेगा उसको मानिएगा एक, और जॉन स्थान पर आएगा वहां पे बैठाइएगा, इसका अगल बगल में वाई आए और एक्स है तो इसको इसको जीरो जीरो ऐसे बैठा लीजिएगा, यही इसका आंसर हो जाएगा जो ऑप्शन नंबर सी में दिया है, ठीक है। इस तरह बनाइएगा। और एक्स का पूछेगा तो एक्स पहले हो जाएगा, इसके वाई जेड इसके बगल में है तो उसको जीरो जीरो। अगर वाई पूछेगा वाई अक्ष के दिक हो जाए तो वाई बीच में आता है तो वाई यहाँ पे बीच में हो जाएगा, और इसके अगल बगल में इसे जीरो बैठा दीजिएगा, यही इसका आंसर हो जाएगा। इस तरह का भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत बार पूछा है। आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी देखिएगा ना तो देखिएगा कितना बार पूछा है, और आप एग्जाम देने जाइएगा ना तो ये जो सीरीज आपको स्टार्ट की है ना, इस सीरीज में से देखिएगा सारा क्वेश्चन आपके एग्जाम में यहीं से ही आएगा, ठीक है। तो चलिए ये सीरीज को आपको कभी भी मिस नहीं करना है, यानी ज़्यादा नहीं है, पाँच या छः गो और वीडियो होगा। और इसके बाद ये सारा सीरीज आपको खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो पाँच छः को वीडियो देखने में ज़्यादा नहीं लगता है, क्योंकि बहुत कम में, क्योंकि देखिए ये नहीं है कि ज़्यादा ज़्यादा क्वेश्चन बताए हैं, आइए ये उलझाए हुए, यानी वैसे क्वेश्चन आपको बता रहे हैं जो डायरेक्ट आपके एग्जाम में लड़े, ठीक है। तो चलिए दूसरा का नंबर क्वेश्चन देखेंगे, यदि किसी सरल रेखा के दिक अनुपात ए बी सी हो तो इनके दिक को जाए कितनी होगी। तो देखिए कुछ नहीं है, यहाँ पे जो भी मान देगा वो पहले ऊपर हो जाएगा, ए बी सी अलग अलग में रहेगा, और फिर ये सभी का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, यानी रूट हो जाएगा, बी है तो बी, ये सी का है तो सी, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये सिग्मा दिया है, उसे कोई दिक्कत नहीं है, देखिए ए दिया है, बी दिया है, सी दिया है, ए स्क्वायर, इसका भी स्क्वायर, ऊपर जो रहेगा उसका भी स्क्वायर रहेगा, वही ऑप्शन होगा, ठीक है, वही इसका आंसर होगा जो ऑप्शन नंबर डी में दिया है, बुझा गया। चलिए तीसरा का नंबर क्वेश्चन देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्या है कि देखिए कहता है कि समतल में कितना, समतल में इतना का अभिलंब की दिक को जाए कितनी होगी। कुछ नहीं करना है, ये जितना दिया है ना उसी तरह लिख लीजिएगा। टू है तो टू एक्स अब माइनस थ्री वाई अब माइनस सिक्स जेड, ये देखिए माइनस में है तो इधर आएगा तो प्लस में हो जाएगा, यानी तीन हो जाएगा, हो गया। तो देखिए ये दो है तो दो उसी तरह लिखिएगा, ऊपर माइनस तीन है तो माइनस तीन लिखिएगा, ये छः माइनस छः है तो माइनस छः हो जाएगा। ये सबका स्क्वायर नीचे कर दीजिएगा, तो दो का स्क्वायर कीजिएगा, यहाँ पे जो भी मान रहेगा उसका स्क्वायर कीजिएगा तो चार हो जाएगा, माइनस तीन का स्क्वायर कीजिएगा तो तीन तीन नौ केवल ये प्लस में हो जाएगा तो नौ हो जाएगा। ये छः का स्क्वायर कीजिएगा तो छः चौका छत्तीस, ये माइनस में, जैसे कि यहाँ पे छः का स्क्वायर करते तो ये स्क्वायर होता तो ये प्लस नहीं हो जाता, बिल्कुल हो जाता, तो छत्तीस हो जाता। ये सभी को जोड़िएगा तो नौ गो यहाँ पे चार गो, ये नौ एक दस, यानी ये तेरह हो जाएगा। और तेरह में इसको ऐसे आप जोड़िएगा तो छः तीन नौ हो जाएगा, तीन एक चार हो जाएगा, यही ना होगा। ये सभी पे कितना चढ़ाना है, ये सभी पे रूट चढ़ाना है, तो रूट से ये बिल्कुल निकल जाएगा, रूट यानी सात होता है, सब में इसके भाग दे देना है, जो वही इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। जो ऑप्शन देखते हैं, जो ऑप्शन नंबर चलिए यानी दो माइनस तीन, देखिए दो यहाँ पर है, दो माइनस तीन माइनस छः, जो ऑप्शन नंबर ए में दिया है, ठीक है। इस तरह का क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत बार पूछा है, जब भी पूछेगा जिस तरह देगा उस तरह, यानी देखिए एक्स इसके साथ रहना चाहिए, वाई भी रहना चाहिए, जेड भी होना चाहिए। यहाँ पे जो आलतू फालतू रहेगा ना उसको हटा देना है, काट देना है सीधा। इसको जिस तरह रहेगा उसी तरह देख लीजिएगा, इससे भी अंदाजा आप लगा सकते हैं। केवल इसका देखिए स्क्वायर भी, भी नहीं करिएगा ना तो उसे कोई नहीं चले, यानी इससे भी पता लग जाएगा ऑप्शन से, ऊपरवा जोन दिया रहेगा उसे भी मान पता लगाकर इसका आंसर आप टी कर सकते हैं। चलिए तीन गो क्वेश्चन हो गया इस चैप्टर से, बहुत बहुत ये तीनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए चौथा नंबर क्वेश्चन है कि मूल बिंदु से इतना इतना के दूरी कितना होगा, तो कुछ नहीं करना है, ये सभी को स्क्वायर कर देना है। तीन के स्क्वायर कीजिएगा तो कितना होगा, नौ होगा, बिल्कुल नौ होगा, यहाँ पे लिख रहे हैं, ठीक है। चार के स्क्वायर कीजिएगा तो चार चौका सोलह होगा, पांच के स्क्वायर कीजिएगा तो पाँच पच्चीस पच्चीस होगा। ये सभी को रूट चढ़ा दीजिएगा, क्योंकि देखिए यहाँ पे रूट ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर और प्लस सी का स्क्वायर कीजिएगा, ठीक है। करने के बाद इसी में से कोई ना कोई आंसर आ जाएगा, जो जो इसको जोड़िएगा तो नौ सोलह गो नौ गो, यहाँ पे दस हो गए, पच्चीस और पच्चीस पच्चीस पचास हुआ, जो रूट पचास हो गया, यही इसका आंसर हो जाएगा जो ऑप्शन में नहीं दिया है। लेकिन लेकिन रूट को आप तोड़िएगा, नॉन ऑफ दी दिया, ये नहीं कि फटाक देना नहीं मिला तो ऑप्शन डी टिक कर दिया, नहीं, ये जो नहीं निकलेगा ना तो इसमें से आपको इसका मान तुरना है। कैसे तुरिएगा तो यहाँ पे पचास को उठाइएगा, ऐसे पचास को देखिए पाँच से एक कट सकता है, पचास यानी पाँच का पाँच, पाँच का पाँच, ठीक है, यानी पाँच दहिया पचास, ये पाँच से भी कटेगा तो पाँच दूना दस, तो इसको ऐसे तो भी हम लिख सकते हैं जैसे कि पाँच गुने पाँच गुने दो ऐसे लिख सकते हैं। रूट में रहेगा, जब दो गो एक साथ मिल जाता है तो इसका एक गो बाहर आ जाता है, एक भीतर होता है, ठीक है, यानी दो गो, यानी ये दो गो जब मिल जाएगा तो एक बाहर आ जाएगा, यानी पाँच बाहर आ जाएगा, बचेगा कौन दो, तो ये रूट में दो रहेगा, यही इसका आंसर होगा। जो ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन नंबर बी में दिया है, कितना में दिया है, ऑप्शन नंबर बी में दिया है, बुझा गया। चलिए चार को क्वेश्चन हो गया। पांचवा नंबर क्वेश्चन देखिए, यदि कोई रेखा धनात्मक नियामक अक्षों के साथ अल्फा बीटा गामा की कोण बनाती है तो इसका मान कितना होगा। ये क्वेश्चन आपको बहुत बेहतरीन तरीका से बताए थे कि अगर L square plus M square plus N square देगा तो इसका मान एक होगा। अगर यहीं पे कॉस में रहेगा cos square theta plus cos square theta plus cos square theta रहेगा तो उसका भी मान कितना होगा, उसका भी मान एक होगा। अगर साइन में दे देगा तो उसका मान दो होगा। कैसे होगा यहाँ पे तुर को भी आपको बता देते हैं, आज इसका भी वीडियो हम आपको बना चुके हैं, बताए थे। देखिए जैसे कि यहाँ पे कॉस है तो one minus sine square theta हो सकता है, बिल्कुल हो जाएगा। यहाँ पे प्लस है तो प्लस दीजिए, ठीक है, यहाँ पर भी प्लस है तो प्लस दीजिए। यहाँ पे देखिए कॉस स्क्वायर है तो one minus sine square theta हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। यहाँ पर प्लस है तो प्लस दीजिए। और फिर देखिए कॉस स्क्वायर थीटा बराबर कितना होता है, सूत्र one minus sine square theta होता है। अब बराबर में यहाँ पे इसका मान कितना होता है, एक होता है, तो एक कीजिए, देखिए एक दो तीन, ये तीन हो जाएगा, बिल्कुल तीन हो जाएगा। इसमें से सब में से माइनस हम कॉमन लेंगे, यहाँ पे तो माइनस कॉमन लेंगे तो ये साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा, क्योंकि देखिए ये कॉमन लिए तो ये माइनस से गुना हो जाएगा तो सब माइनस माइनस हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। ये माइनस कॉमन ले ले तो ये सब प्लस में हो जाएगा, काथी में हो जाएगा, सब प्लस में हो जाएगा, जो आपको बिल्कुल बुझा रहा होगा ये अब सब प्लस में हो जाएगा, तो ये भाग में यहाँ पे एक हो जाएगा, एक हो जाएगा ना। तो देखिए ये देखिए यहाँ पे तीन में प्लस में, यहाँ पे प्लस में तीन है, इधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, ये माइनस है, और यहाँ पे इसका मान उसी तरह हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा प्लस को, यानी यहाँ पर भी sine square theta plus sine square theta, यही ना होगा, बिल्कुल यही होगा। तो देखिए यहाँ पे प्लस में था, इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, तो यहाँ पे एक तीन में से माइनस तीन में से एक घटाइएगा तो माइनस दो होगा, और यहाँ पे देखिए माइनस है, ये माइनस है, कट जाएगा तो साइन स्क्वायर थीटा, इसका मान कितना हुआ, इसका मान दो हुआ। अगर कॉस में रहेगा तो उसका मान एक होगा, L square plus M square plus N square के रूप में भी रहेगा तो उसका भी मान एक होगा। अगर साइन में रहेगा तो उसका मान कितना होगा, उसका मान दो होगा। ये भी आपको बुझा गया होगा। चलिए ये छठा नंबर क्वेश्चन, बिंदु दो तीन चार और इतना को मिलाने वाली रेखा खंड के मध्य बिंदु का नियामक कितना होगा। कुछ नहीं करना है, देखिए ये मान एक्स का है, ठीक है, ये मान वाई का है, ये मान जेड का है, ठीक है, X one Y one Z one. फिर यहाँ पर देखिए ये एक्स टू का है, ये वाई टू का मान है, ये जेड टू का मान है, हो गया। तो देखिए मध्य बिंदु पूछा है ना, तो कुछ नहीं करना है, ये काम करना है, क्योंकि देखिए एक्स वन प्लस एक्स टू, ठीक है, अब भागा टू, ठीक है। यहाँ पर भी जो वन रहेगा साथ में भी वही मान रहेगा, तो यहाँ पर भी Y one plus Y two भागा टू यही होगा। फिर यहाँ पर भी वन प्लस जेड टू, देखिए हमको थोड़ा खांसी हो गया है इसलिए थोड़ा आवाज़ इधर उधर आ रहा है, इससे कोई दिक्कत नहीं है, जल्दी खांसी भी ठीक हो जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पर जेड वन है प्लस जेड टू होगा, ठीक है। तो देखिए ये काथी लिखे हैं यहाँ पे X one Y one Z one, X two Y two Z two, यही ना मान लिखे हैं। तो देखिए एक्स वन का मान कितना है, एक्स वन का मान दो है तो दो यहाँ पे रख लीजिए। एक्स टू का मान यहाँ पे कितना है, आठ है, या प्लस का चिन्ह है तो प्लस और दो से भाग दे दीजिएगा। दो से जब भाग दीजिएगा नीचे वाला में तो आठ गो दो गो दस गो, और दस में दो से भाग दीजिएगा तो कितना होगा, पाँच होगा। जो एक मान कितना हुआ, एक मान पाँच हुआ, जो ऑप्शन से भी आप छाट सकते हैं। पहल का मान कितना आया, पाँच है तो ये होइबे नहीं करेगा, ये पाँच दिया है तो ये संभावना है, ये तो होइबे नहीं करेगा, अब दो गो बचा हुआ है, ठीक है। फिर इसका भी मान देखते हैं वाई टू और प्लस वाई टू, यानी Y two Y one plus Y two, तो वाई टू का मान तीन है तो तीन हो जाएगा। यहाँ पे वाई टू का मान यहाँ पे माइनस तीन है तो यहाँ पर भी माइनस तीन हो जाएगा, अब भागा दो, तो देखिए ये कट जाएगा क्योंकि माइनस तीन माइनस तीन और प्लस तीन कट जाता है तो पूरा जीरो हो जाएगा, तो इसका भी मान जीरो हो गया। और संभावना लग गया तो ऑप्शन नंबर डी सीधा आपको बुझा रहा है, लेकिन आपको पूरा बनाना है, ठीक है। Z one plus Z two, तो जेड वन का मान कितना है, चार दिया है, और जेड टू का मान आठ दिया है, तो यहाँ पे आठ रख लीजिएगा, दो से भाग दे दीजिएगा तो आठ गो चार गो बारह गो, दो से भाग दीजिएगा तो छः हो जाएगा, यानी यहाँ पर भी छः हो जाएगा, जो ऑप्शन नंबर पाँच जीरो छः पाँच जीरो छः जो ऑप्शन नंबर डी में दिया है, बुझा गया। इस तरह का जब भी आपको सवाल मिलेगा ना तो बिल्कुल इसी तरीका से बनाइएगा। और देखिए एक आपको वीडियो बनाए थे जिसमें आपको पांच गो चैप्टर आपको बताए थे जो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, उसी से हर साल आपको objective question पूछता है, यानी सबसे अधिक बार पूछता है। तो उसमें से बहुत सारा ऐसे स्टूडेंट कमेंट किए ना कि भाई हमको ये सभी चैप्टर आपको हम बोले थे ना उसमें कि अगर आपको ये सभी चैप्टर क्लीन आएगा और सही तरीके से आप नहीं पढ़े हैं ना तो जरूर इस वीडियो के कमेंट में बताइएगा, क्योंकि अगर ये सब क्वेश्चन छोड़ के जाते हैं ना तो आपका जो सपना है ना कि नब्बे से पंचानवे नंबर हम मैथ में लाएं, तो वो सपना आप मत देखिएगा, यानी वो सब चैप्टर को आपको किसी भी हाल में पढ़ लेना है तो पढ़ लेना है। तो उसमें से बहुत सारे स्टूडेंट हमसे बोले, यानी उसमें कमेंट किए कि भाई अभी इस चैप्टर हमें बाकी है, आप बिल्कुल पढ़ा दीजिएगा। तो कल से वह चैप्टर लाइन से आपको बारी बारी से सभी चैप्टर आपको पांचों चैप्टर एक वीडियो में हम बोले थे, लेकिन चार से पाँच घंटा हो जाएगा, लेकिन एक वीडियो में या बीस या पच्चीस मिनट का होगा, एक ही वीडियो करके पाँच को वीडियो हम आपको बना देंगे जो बहुत ही बेहतरीन तरीका से आपको पढ़ाएंगे उसमें, ठीक है। तो चले इसमें इतना ही था, जितना आपको objective question बताए हैं ना बहुत बहुत ये सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो ये सभी क्वेश्चनों को कॉपी में लिखना है और लिख कर ये सभी क्वेश्चन को बार बार प्रैक्टिस करना है, क्योंकि बार बार बनाना है, क्योंकि इसी टाइप का क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत बार पूछा है और पूछेगा। तो चलिए अगर वीडियो अच्छा लगा होगा ना तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर से जरूर भाई यहाँ पे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं फिर आपसे अगले वीडियो में।